हाई अब्रिवन कैसे हैं आप सब मैं राजन चादरी आज फिर से हाजिर हूँ आपके लिए एक नई जॉब ले करके डारेक्ट एप्लाई करना सिखाऊंगा इस विकेंसी के लिए आपको सबसे में चीज बहुत लोग आपको कन्फ्यूज करते हैं कि मैंने भी इस जॉब के लिए अप्लाई किया था तू भी मत कर मैंने भी अप्लाई किया था मेरी भी नौकरी नहीं लगी मिर को को कोई कॉल नहीं आई तू भी मत कर हम दूसरों की बातों में आ जाते हैं और हम अप्लाई करना छोड़ देते हैं फिर हम दोश देते हैं दुनिया को कि मुझे नौक apply करना है अच्छा सा professional resume बना करके रख लीजिए अच्छा सा cover letter बना करके रख लीजिए अपने PC के उपर अपने computer के उपर और जैसे जैसे आपको बताता हूँ वैसे वैसे apply करते चले चाहिए अच्छी companies होती है यहाँ पर आपकी job हो सकती है लग सकती है अगर आपका resume अच्छा होगा आपकी capabilities अच्छी होंगी आप अच्छे candidate होंगे अच्छा interview देंगे आपकी selection हो जाएगी interview की तियारी करते रहा करो मेरे अलग-अलग videos भी बन रखे हैं जिसमें मैंने बता रखा होता है उन videos को जाकर के भी आप अच्छे से देख सकते हैं इसके इलावा आप सब से एक request जरूर करूंगा कि please किसी की बातों में मत आया करो apply जरूर कर दिये करो apply करने में आपका कोई पैसा नहीं लगता है सिर्फ आपके थोड़ सा time लगता है वक्त लगता है और वो वक्त आप अपने लिए निकालते हैं किसी और के लिए नहीं निकालते हैं एक target बना करके रखिए कि जो भी vacancies मैं आपको बता रहा हूं उन पर apply करते चले चाहिए करते चले चाहिए करते चले चाहिए करते चले चाहिए माल लेते हैं कोई vacancy आपके मतलब की नहीं भी है माल लेते हैं कोई vacancy पुरानी हो चुकी हो फिर भी apply करते चले जाहिए न क्या दिक्कत है एक cv ही तो upload करना है एक profile ही तो भरनी है एक resume ही तो लगाना है आपन चिंता किस चीज की है, डर किस चीज का है, तो प्लीज एपलाई कीजिए, किसी भी तरह से परिशान नहीं होना है, कंसल्टन के चक्कर्स में नहीं फसना है, कितने कितने पैसे डवांस दे करके आ जाते हो, क्या बनता है, बनना क्या चाहते हो, बनना क्या दिये जाते हो, करना क्या चाते हो करा क्या दिये जाते हो पैसा पांच पांच हजार दस दस हजार पंदरह बंदरह हजार पे दे के आ जाते हो क्या इसी चीज के लिए कमाते हैं आपके पेरेंट्स नहीं प्लीज अपने आप पर विश्वास रखिए अपने आतम विश्वास पर विश्वास रखि प्लीज और आज की विकिंसी जो भी है मैं आपके सामने लेकर के आया हूँ इस विकिंसी के तरीके में बताऊंगा step by step कैसे कैसे apply करना है आपने apply करते जाना है जैसे जैसे मैं बताऊंगा in case आपको नहीं पता लगेगा नहीं apply कर पाएंगे मेरे से comment books में पुछिए हर तरह से आपकी help की जाएगी मेरी पूरी कोशिश रहेगी आपके हर सवाल का जवाब देने की किस तरह से कैसे apply करना है but please apply कीजिए गवराइए मत is it तो चलिए मेरे screen पर ये रही आज की विकिंसी तो guys अब आप आचुके हैं मेरे laptop की main screen पर जहाँ पर मैं आपको बताऊंगा हिंदुस्तान latex limited में किस तरह से job के लिए apply करना है मैंने सर्च बार में जाकर के लिखा हिंदुस्तान latex limited careers यहाँ पर enterprise किया तो आपके सामने यह बहुत सारी विकिंसी बहुत सारे लिंक्स खुल करके आगए अब आप इधर उदर क्लिक नहीं करेंगे confusions create हो सकती है better यही है जो link मैं आपको बता रहा हूँ वही पर ही जाकर के हम लोग click करते हैं अब यहाँ पर मैंने click किया click करने के बाद आपके सामने बहुत सारी openings देखिए खुल करके आ गई यह opportunities हैं जैसे यहाँ पर इन्होंने मंगा है online applications are invited for the positions of pharmacist pharmacy assistant on fixed term on contract basis यह government of India की एक website है यहाँ पर आप apply कर सकते हैं बहुत सारी पोस्टें निकली हुई है जैसे यह करनाटका में निकली है accounts assistant की and car driver की इसी तरह से यह पोस्ट जो है त्रिविंद्रम में निकली अलग लग पोस्टें जो है निकली हुई है अगर आप चाहें इसको daily basis पर चेक भी करते रहिए कभी कुछ नया निकल के आ सकता है है ना जब नया निकल के आये तो आप इसमें directly apply कर सकते हैं और इसमें दाल इन्होंने यह भी टाल रखे कि पर फुर्दर क्लारिफिकेशन गाइडेंस या फीडबैक करियर अड़रेट लाइफ के अचे अल डॉट कॉम यहां पर अपना सीवी भी शेयर कर सकते हैं किसी तरह की कोई क्लारिफिकेशन चाहिए गाइडेंस चाहिए आपको आपकी मेल पर जरूर यह भेजेंगे तो यह था जी एक तरीका किस तरह से इस जॉब के लिए अपलाई करना है होप कि आपको समझ में आ गया होगा कोई परिशानी नहीं आई होगी और ठाइए अपना कंपिटर और ठाइए अपना सीवी अपनी हर गिटेल और अपलाई कर दीजिए ना क्यों घबरा रहे हो करिए अभी अपलाई कीजिए और एक और बात किसी की बातों में नहीं आना है जो करना है खुद करना है मैं हमेशा कहता हूँ आपका कोई नहीं है आपके सिर्फ आप खुद हो एजट कर दीजिए अपलाई अभी थेंक यू